एक गांव में टुनी नाम की एक चिड़िया रहती थी। उसके तीन बच्चे थे। अपने बच्चों से बहुत प्यार करती थी और उनका बहुत ख्याल रखती थी। गांव के पास एक बहुत घना जंगल भी था, जिसमें बहुत सारे जंगली जानवर रहते थे। टुनी चिड़िया हमेशा यह सोचकर डरा करती थी कि कहीं उसके बच्चे गलती से भटक कर उस जंगल में ना जाए। इसीलिए वह हमेशा अपने बच्चों को समझाया करती थी कि वह बहुत ही खतरनाक जंगल है, इसमें कभी मत जाना क्योंकि वहाँ पर बहुत ही खतरनाक जंगली जानवर रहते हैं। एक दिन किसान का बेटा अपने किसी दोस्त से बात कर रहा था और कह रहा था, आजकल जंगल में बहुत ही मीठे मीठे फल पेड़ों पर लगे हैं। यह बात चिड़िया का सबसे छोटा बच्चा सुन रहा था और मीठे फल को याद करके उस बच्चे ने सोचा, क्यों न जंगल में जाकर मीठे फल का मजा लिया जाए। वह बच्चा अपनी माँ ने जंगल के बारे में बताई गई बातों को मीठे फल खाने के लालच में भूल जाता है और बाकी बच्चों से छुप कर धीरे धीरे जंगल की ओर चला जाता है। वहीं दूसरी ओर गांव में जब टुनी चिड़िया ने अपने एक बच्चे को वहां नहीं पाया तो बहुत परेशान हो गई और वह जंगल की ओर अपने बच्चे को ढूंढने के लिए निकल पड़ी। जंगल में कुछ ही दूरी पर जाकर उसे अपना बच्चा दिखा। जैसे ही टुनी चिड़िया अपने बच्चे से कुछ बोल पाती, तभी सियार ने टुनी चिड़िया और उसके बच्चे को देखा। टुनी चिड़िया और उसके बच्चे के सामने आ गया, जिसे देख उसका छोटा बच्चा बहुत घबरा गया और अपनी माँ से चिपक गया। बचने का कोई रास्ता ना देखकर टुनी चिड़िया ने फिर से अपना दिमाग लगाया और सियार से कहने लगी, आपकी सियारिन ने तो हमें आपके लिए बचा कर रखा है और कहा है कि जब मेरे सियार राजा आ जाएंगे तब वह आपको ताज़ा ताज़ा भोजन भेंट करेगी। अगर विश्वास ना हो तो उस कौवे से पूछ लो जो आपकी सियारिन के कहने पर निगरानी रखे हुए है। सियार ने कुछ दूरी पर पेड़ के ऊपर बैठे कौवे को देखा। वह उससे पूछने उस ओर बढ़ने ही वाला था कि उसके दिमाग में विचार आया, जरूर ही वह टुनी चिड़िया सच बोल रही होगी और वह कौवे से बिना पूछे ही वापस मुड़ जाता है।
सियार के जाने के बाद टुनी चिड़िया और उसका बच्चा फिर अपने गांव की तरफ दौड़ लगा देते हैं, पर अभी जैसे उनकी किस्मत में आज एक और परीक्षा देना बाकी बचा था, इसीलिए कुछ दूरी तय करते ही अचानक से उनके सामने सियारिन आ जाती है। सियारिन उन दोनों को देखकर बहुत खुश हो जाती है और वह सोचने लगती है, आज तो इनका शिकार करके सियार को ताज़ा ताज़ा भोजन भेंट करूंगी, जिससे वह खुश हो जाएंगे। यह सोचकर सियारिन जैसे ही उन दोनों के पास पहुंचती है, तब भी टुनी चिड़िया उसे देखकर मुस्कुराने लगती है। टुनी चिड़िया मुस्कुराती हुई उससे कहती है, सियारिन जी, आप अवश्य ही हमें खाने की सोच रही होगी, पर सियार ने हमें आपके लिए संभाल कर रखा है और यह कहा है, आज तो मैं अपनी सियारिन के लिए बहुत ही कोमल और सुंदर हिरन को मारकर ले जा रहा हूँ, लेकिन अगली बार मैं अपनी प्यारी सियारिन के लिए खुद तुम्हें मारकर ले जाऊंगा। आज के खाने में हिरन की बात सुनकर सियारिन बहुत खुश हो जाती है। उसके बच्चे का शिकार किए बिना ही अपनी गुफा की ओर चली जाती है। उधर सियारिन के जाते ही टुनी चिड़िया अपने बच्चे के साथ गांव की तरफ दौड़ लगाती है और गांव में जाकर अपने घर में पहुंचकर ही सांस लेती है। वह आज अपने बच्चे की जान बचने पर बहुत ही खुश थी।